हाई एवरिवान वेलकम चु कुकिंग विद बेनजीर दोस्तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटन स्टू यह बड़ी ही आसान रेसिपी है बहुत ही टेस्टी है और फटा-फट बन जाती है तो आए देखते हैं किस तरह बनाया जाता ही है सबसे पहले हमने 500 ग्राम मटन ले लिय प्रिम प्याज स्लाइस करके सीका एक टेस्पून अध्रक मैंने इसे बारिक चॉप कर लिया है आप इसे chopper में चॉप कर ले या फिर आप इसे दर्दरा सा कूट लें ऑक्फ दनियां इसे बारीक कोटा है। 1 टीज्पून अख्था जीरां भाव टीज्पून black pepper भाव टीज्पून हल्दी पाउडर मुनेन हाव टेबल स्पून लस्ण इसे भी मैने चॉप करलिया है। आप इसे दरदरा सा कूट ले या फिर हाथ से विलकुल बारीक काट ले 2 टमाटर, टमाटरों को मैंने चील लिया है पहले और फिर इसे इस तरह से बारीक काट लिया है 1 टीजपून सॉफ 3-4 सुखी मिर्ची, मैंने इसे इस तरह से एक मिर्ची को दो दो तीन तीन पीस में कट कर लिया है ये हम तीन से चार ले लेंगे तीन से चार लॉंग दो तुकडी डालचीनी एक बड़ी इलाइची, तीन छोटी इलाइची अपने टेस्ट के इसाब से नमक चार हरी मिर्ची तीन टेबलस्पून तेल इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है हम इसमें पाणी आड नहीं करेंगे हम इसे इसे इसी तरह से प्रेशर कुप करेंगे पहले हम हाए फलेम पर इसे एक विसल तक पकाएंगे फिर आट से दस मिनिट लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे तब तक कि ये गोश गल जाएगा टेंडर हो जाएगा हम फ्लेम को आउन करके इसे प्रेशर कुक कर रहे हैं पर ध्यान रखे हमें पानी नहीं आड़ करना है आईए मटन को चेक कर लेते हैं अच्छी तरह से तेंडर हो चुका है मसाला भी सारा अच्छी तरह से इसमें पक गया है हम इसे फ्लेम हाइ करके अच्छी तरह से बून लेंगे हमने 5-10 मिनिट इसे हाइ फ्लेम पर भून लिया है आप देख सकते हैं कि तेल उपर आ गया है इसका मतलब हमारा गोश अच्छी तरह भुणा गया है हम इसमें आड़ कर देंगे दखी 3-4 टेबल स्पून बीट करके दो हरी मिर्ची चॉप करके और थोड़ा सहरा धनिया मैंने दो हरी मिर्ची आड़ की है आपके घर में अगर ज्यादा तीखा नहीं खाते तो आप इसे ना डाले या एक डाल दे ये मिर्ची की जो क्वांटिटी में आपको बताती हूँ ये टोटली आप पे डिपेंड होता है कि आपके घर में कितना स्पाइसी खाते हैं हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी आड़ कर दूँगी लगभग आधा कप और इसे में लिट कवर करके दुबारा प्रेशर कुक करूँगी दो से तीन विसल के बाद मैं फ्लेम को बन कर दूँगी फिर हम इसे चेक करेंगे हमने इसे दो विसल तक पका लिया है बहुती बढ़िया तरीके से ये पक गया है आप चाहे तो मटन स्टू वेसल में भी बना सकते हैं बगेर प्रेशर कुक करके उसमें लेकिन बहुत समय लगेगा बस हमें जैसी ग्रेवी चाहिए थी ऐसी ग्रेवी है यह अगर आपको ग्रेवी कम लग पी है तो आप इसमें पानी आड़ करके इसे और 5-10 मिनिट पका लें अब हम इसे सर्व करेंगे तो दोस्तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे वीडियो को प्लीज लाइक करें और शेर करें तो मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए टिक केर बाबाई